नमस्कार, कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। CM YOGI के गुस्से से कौन नहीं डरता? कब, कहां और क्यों मुख्यमंत्री आदित्यनाथ को गुस्सा आ जाए ये कोई नहीं जानता। हालांकि इस बात को भी समझना जरूरी है कि सीएम को गुस्सा यूं ही नहीं आता, बल्कि इसके पीछे कोई ना कोई बड़ी वजह होती है। ज्यादातर ये गुस्सा तब फूटता है जब दबंग या माफिया योगी सरकार को आंख दिखाते हैं और बाबा को चुनौती देते हैं। लेकिन इस बार मामला उलट है। इस बार CM YOGI का गुस्सा गुंडों पर नहीं बल्कि अपने ही सरकारी अधिकारियों और अफसरों पर निकला है, जिसके बाद सीधे तौर पर कड़े शब्दों में एक फरमान जारी किया गया है। क्या है पूरी खबर, जिसके बाद यूपी के अफसरों और कर्मचारियों में हड़कंप मच गया है, बात करेंगे आज की स्पेशल स्टोरी में। अफसरों को CM YOGI का फरमान, कुछ करने से पहले लेनी होगी इजाजत। योगी के गुस्से से अधिकारियों में हड़कंप। यूपी की योगी सरकार ने अपने अफसरों और कर्मचारियों के लिए नई MEDIA GUIDELINES जारी कर दी है। अब अफसरों को किसी भी media माध्यम पर कुछ कहने या लिखने से पहले सरकार से इजाजत लेनी होगी। आदेश में कहा गया है कि जिसको भी media में कुछ बोलना है उसको सरकार से इस बात की permission लेनी होगी। बिना permission के कोई भी सरकारी अफसर कुछ भी पोस्ट या लिख नहीं सकता। सोशल media के लिए भी नियम तय किए गए हैं। नया शासनादेश कल रात जारी किया गया, जिसमें सख्ती से कहा गया है कि हर अफसर को इस आचरण नियमावली का पालन करना होगा। आदेश में कहा गया है कि बिना मंजूरी लिए अखबार में किसी भी तरह का कोई लेख ना लिखे, टीवी रेडियो पर ना बोले, साथ ही सोशल media पर भी ना लिखे। उत्तर प्रदेश सरकार के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर देवेश चतुर्वेदी द्वारा जारी शासनादेश में कहा गया है कि प्रदेश के सरकारी कर्मचारियों के आचरण को विनियमित करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकारी कर्मचारियों की आचरण नियमावली उन्नीस सौ छप्पन प्रभावी है। इस आचरण नियमावली के नियम तीन दो में यह व्यवस्था है कि अगर एक सरकारी कर्मचारी सभी समयों पर व्यवहार और आचरण को विनियमित करने वाले अंतर्निहित शासकीय आदेशों के अनुसार आचरण करेगा। इसके अलावा नियमावली के नियम छह, सात और नौ में समाचार पत्रों या रेडियो से संबंध रखने और सरकार की आलोचना आदि के संबंध में प्राविधान किए गए हैं। इस आदेश में साफ तौर पर कहा गया है कि कोई भी अधिकारी बिना किसी मंजूरी के किसी भी तरह के प्रसारण में भाग नहीं लेगा या किसी समाचार पत्र या पत्रिका को लेख नहीं भेजेगा और गुमनाम से अपने नाम में या किसी अन्य व्यक्ति के नाम में किसी समाचार पत्र या पत्रिका को कोई पत्र नहीं लिखेगा। हालांकि इस आदेश में ये बात भी कही गई है कि ऐसे प्रसारण या ऐसे लेख जो केवल साहित्यिक, कलात्मक या वैज्ञानिक हो के लिए किसी तरह के स्वीकृति पत्र को प्राप्त करने की आवश्यकता नहीं होगी। इस आदेश के अंदर प्रिंट media, समाचार पत्र, पत्रिकाएं इत्यादि, इलेक्ट्रॉनिक media, रेडियो और न्यूज चैनल इत्यादि, social media, Facebook, X, WhatsApp, Instagram, Telegram और डिजिटल media, समाचार पोर्टल इत्यादि शामिल हैं। जानकारी के लिए बता दें कि इस प्रकार की कार्रवाई पहले भी होती रही है, लेकिन लोकसभा चुनाव में नुकसान के बाद CM YOGI ने तेजी के साथ अफसरों पर कार्रवाई की है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ चुनावी झटके के बाद लगातार एक्शन मोड में हैं। उन्होंने हाल ही में सभी आला अधिकारियों की एक महत्वपूर्ण बैठक भी बुलाई थी। इस बैठक में सभी अपर मुख्य सचिवों और प्रमुख सचिवों को तलब किया गया था। लोकसभा चुनावों के परिणाम आने के बाद तुरंत अधिकारी तलब करने से सियासी हलचल तेज हो गई थी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस बैठक में सभी विभागीय अधिकारियों को उनके कार्यों का विस्तृत ब्यौरा साथ लाने का निर्देश भी दिया था। यह बैठक आगामी चुनावी दौरे के दौरान मुख्यमंत्री को जनता से मिले सीधे फीडबैक के बाद की जा रही है। उच्च पदस्थ सूत्रों के अनुसार मुख्यमंत्री इस बार अपने अधिकारियों के साथ एक अलग अंदाज में डील करने वाले हैं। इस बैठक में प्रत्येक विभाग के कार्यों, उनकी प्रगति और जनता के फीडबैक के आधार पर सुधार के सुझावों पर चर्चा होगी। माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री अधिकारियों को उनके कार्यों के प्रति और अधिक जिम्मेदार बनाने के लिए सख्त कदम उठा सकते हैं। बता दें कि CM YOGI ने हाल ही में आवास पर जनता दर्शन का आयोजन करवाया था, जहां प्रदेश के विभिन्न कोनों से पहुंचे सैकड़ों लोगों ने मुख्यमंत्री को अपनी पीड़ा सुनाई। सीएम ने प्रत्येक पीड़ितों से मिलकर उनकी समस्याओं को सुना और संबंधित अधिकारियों को समय सीमा के अंदर समाधान के निर्देश दिए। जनता दर्शन कार्यक्रम में महिलाएं, पुरुष और युवाओं ने अपनी अपनी समस्याओं से अवगत कराया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गुरुवार सुबह ही अपने सरकारी आवास पर जनता दर्शन में पहुंचे प्रत्येक पीड़ितों से मुलाकात की। सीएम ने उनकी समस्याओं को सुना, फिर संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिया कि पीड़ितों को समय सीमा के अंदर न्याय मिले, किसी भी स्तर पर कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जनता दर्शन में पुलिस की प्रताड़ना से संबंधित शिकायत को मुख्यमंत्री ने गंभीरता से लिया। उन्होंने बोला कि पीड़ितों के प्रति पुलिस संवेदनशील रहे और स्थानीय स्तर पर ही सुनवाई सुनिश्चित होती रहे। वहीं उपचार के लिए आर्थिक सहायता के प्रार्थना पत्र भी आए, जिस पर मुख्यमंत्री ने कागजी कार्रवाई कर मरीजों को आर्थिक सहायता उपलब्ध कराने का निर्देश दिया। जमीन पर कब्जे की शिकायत को लेकर आए पीड़ितों को भी सीएम ने आश्वस्त किया कि कहीं भी ऐसा नहीं होने दिया जाएगा। सीएम ने अधिकारियों से कहा कि जमीन कब्जा की शिकायत पर सख्ती बरतते हुए इस पर अंकुश लगाया जाए। वहीं युवाओं ने भी अपनी समस्याओं से मुख्यमंत्री को रूबरू कराया, जिस पर उन्हें भी त्वरित समाधान का आश्वासन दिया गया। सीएम ने सभी प्रार्थना पत्रों का समय सीमा के अंदर निस्तारण कर पीड़ितों को त्वरित न्याय दिलाने का वादा किया। इतना ही नहीं, बीते महीने CM YOGI ने UP POLICE को भी अपने रडार पर लिया था। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अधिकारियों को हिदायत देते हुए कहा था कि जन समस्याओं के समाधान में किसी भी तरह की ढिलाई या लापरवाही नाकाबिले बर्दाश्त होगी। इस बात पर बल दिया कि जन समस्याओं को हल करना तथा उसका त्वरित, पारदर्शी एवं संतोषजनक निस्तारण सुनिश्चित करना उनकी सरकार की प्राथमिकता होगी।
मुख्यमंत्री योगी ने गोरखनाथ मंदिर में जनता दर्शन में आए लोगों की समस्याएं सुनने के दौरान अधिकारियों को यह निर्देश दिए थे। उन्होंने करीब 500 लोगों की शिकायतें सुनी थी और सभी को आश्वस्त किया कि किसी के साथ अन्याय नहीं होगा। प्रार्थना पत्रों से संबंधित अधिकारियों को संदर्भित करते हुए त्वरित निस्तारण का निर्देश देने के साथ लोगों को भरोसा दिलाया गया कि सरकार हर किसी की समस्या का समाधान कराने के लिए दृढ़ संकल्पित है। उन्होंने अधिकारियों को यह हिदायत दी कि किसी भी जमीन पर अवैध कब्जा करने वाले कमजोर वर्ग को धमकाने वाले किसी भी सूरत में बख्शे नहीं जाएंगे। उनके खिलाफ कड़ी कानूनी कार्रवाई की जाएगी। कई लोगों ने मुख्यमंत्री के समक्ष इलाज के लिए आर्थिक सहायता मुहैया कराने की गुहार भी लगाई। उन्हें आश्वस्त किया गया कि सरकार इसके लिए पूरी मदद करेगी। CM YOGI ने राजस्व और पुलिस से जुड़े मामलों को पूरी पारदर्शिता, निष्पक्षता के साथ जांच करने के निर्देश भी दिए। उन्होंने कहा था कि किसी के साथ भी नाइंसाफी नहीं होनी चाहिए। हर पीड़िता के साथ संवेदनशील व्यवहार अपनाते हुए उनकी मदद की जाएगी। मुख्यमंत्री के समक्ष जनता दर्शन में कई लोग इलाज के लिए आर्थिक सहायता की गुहार लेकर पहुंचे। जनता दर्शन में गोरखनाथ मंदिर परिसर के महंत दिग्विजयनाथ स्मृति भवन के बाहर कुर्सियों पर बैठाए गए लोगों तक CM YOGI खुद पहुंचे और एक-एक करके सबकी समस्याएं सुनी। उन्होंने करीब 500 लोगों से मुलाकात की। उन्होंने सबको आश्वस्त किया कि उनके रहते किसी के साथ अन्याय नहीं होगा। कुल मिलाकर जब योगी के इस बदले रूप को देखते हैं तो समझ आता है कि यूपी सरकार से कहीं ना कहीं कोई चूक तो जरूर हुई, जिसका खामियाजा बीजेपी को यूपी में भुगतना पड़ा। यही कारण है कि अब योगी ने अपने कर्मचारियों पर सख्ती दिखाई ताकि अपनी गलतियों को सुधारा जा सके और जनता का विश्वास फिर से जीता जा सके, जिसकी शुरुआत योगी ने अपने अधिकारियों से ही की है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV uttar pradesh। नमस्कार।